देखिए, आज हम पथरी के बारे में बात करेंगे। किडनी में या golblader में स्टोन हो जाता है तो उस पर बात करेंगे, ठीक है। इसमें लगे क्या है, भूमि आंवला, भूमि आंवला पचहत्तर मिलीग्राम, ठीक है, पचहत्तर मिलीग्राम भूमि आंवला, पुनर्नवा पचहत्तर ग्राम, हाँ मतलब मिलीग्राम में आप समझे मिलीग्राम, और खरबूज पचास मिलीग्राम, और नगर मोथा पचास मिलीग्राम, और कमर खस पचास मिलीग्राम, गाजर, अभी बताया ना कि गाजर इस्तेमाल होता है, गाजर बहुत ज़्यादा खाएं, मूली भी खाएं तो इसका इस्तेमाल होता है। तो गाजर है पचास मिलीग्राम, वरुणा पचास मिलीग्राम, और पाषाण भेद, ये भी आयुर्वेद की बहुत अच्छी चीज़ है। पाषाण भेद भी बहुत अच्छा काम करता है इन सब चीज़ों में, और भी बहुत सारी समस्याओं में काम करता है, इसी में नहीं। तो ये लेना है आपको पाषाण भेद पच्चीस मिलीग्राम, और कलमी शोरा पच्चीस मिलीग्राम, गुडूची पच्चीस मिलीग्राम और अजवाइन पच्चीस मिलीग्राम। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपनों का ख्याल रखते होंगे। देखिए, आज हम पथरी के बारे में बात करेंगे। किडनी में या golblader में स्टोन हो जाता है तो उस पर बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए, होता क्या है कि इंसान जब एसिडिक फूड लेता है, आजकल का जो खान पान है प्रचलन में जो चल रहा है, तो एसिडिक फूड लेने के वजह से, हाँ, और आर्टिफिशियल कैल्शियम वगैरह ज़्यादा यूज़ हो होने के वजह से लोगों को पथरी हो रही है। किडनी में भी पथरी हो जा रही है और golblader में भी हो जा रही है, कहीं भी हो सकती है पथरी, लेकिन मोस्टली इन्हीं दो जगहों पे होती है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा बहुत लोग परेशान हैं, ठीक। तो इसका क्या करना है कि पथरी के लिए बहुत सारे उपाय हैं। देखिए, कुदरत ने एक बीमारी के अनेकों उपाय दिए हैं, बस आपके पास जो अवेलेबल है उसको कर डालो, ठीक हो जाओगे, ठीक है। परहेज़ बहुत ज़रूरी है किसी भी बीमारी में। तो देखिए, अगर आपको किडनी स्टोन है या फिर golblader stone है तो आप बहुत सारे दवाइयाँ होती हैं, ये अंग्रेज़ी दवा के अलावा, ठीक है। अंग्रेज़ी दवा में तो कोई सॉल्यूशन नहीं है, वो दवा खिलाएंगे कुछ दिन और फिर बाद में बोलेंगे ऑपरेशन, इसके सिवा कोई उपाय नहीं है। हाँ, तो उसके तरफ नहीं जाते हैं। आयुर्वेद के हिसाब से अगर आप ये पत्थरचट्टा के पत्ते भी इस्तेमाल करें तो भी बेनिफिशियल है और पथरी निकल जाती है, ठीक है। तो ये गाजर मूली का सेवन बहुत ज़्यादा करेंगे तो भी पथरी निकल जाती है। हाँ, गाजर बहुत ज़्यादा, इसका मूली का जूस पिएंगे तो भी पथरी निकल जाती है। तो पथरी निकलने के बहुत रास्ते हैं, लेकिन आजकल की जो भाग दौड़ की ज़िंदगी में लोगों को पथरी हो तो जा रही है, लेकिन वो इतना कर नहीं पा रहे हैं। और कुछ लोगों को क्या है कि ये फाइनेंशियली उतना स्ट्रांग भी नहीं है कि वो डाइट वगैरह भी अफोर्ड कर सके, समझे। तो बहुत सारे फैक्टर हैं। इन्हीं सबको देखते हुए हम एक वीडियो पहले बनाए थे कि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन पे हम काम कर रहे हैं और उसके हर बीमारी के अलग-अलग दवा हैं और अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है। हम अपने यहाँ के लोगों को दे रहे हैं और बता रहे हैं उनको और बहुत काफ़ी बढ़िया रिज़ल्ट आ रहा है, समझे। तो इसलिए सोचा कि आपको भी बता दूं। आप ज़रा भी ना समझिएगा कि ये प्रमोशनल वीडियो है, ठीक है। हम जो इस्तेमाल करते हैं वही चीज़ आपको बताते हैं ताकि आप भी स्वस्थ मस्त रहो। यार स्वस्थ रहने का अधिकार आपको भी है, ठीक है। तो आप रहेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं रहेंगे, बस आपका माइंडसेट बदलना ज़रूरी है। माइंडसेट अगर आपका हो कि आयुर्वेद से हम ठीक हो सकते हैं तो आप ज़रूर ठीक हो जाओगे, ठीक है। तो उसी तरह अभी पिछली वीडियो में एक लेडी फिट सिरप और लुको टैबलेट के बारे में बताया था, जो गायनी प्रॉब्लम किसी भी लेडीज़ को है, जैसे पीरियड अधिक आना, कम आना या ना आना, टाइम पे ना आना, वाइट डिस्चार्ज होना, बहुत सारी समस्याओं को सॉल्व कर रहा है लोगों को। अभी तो इतना उसका डिमांड है कि मेरे पास out of out of stock हो गए हैं, समझे। तो आज किडनी स्टोन के बारे में और golblader stone के बारे में बात करेंगे। देखिए ये स्टोनो किट, stono अमृत नाम की एक दवा है, समझे। stono अमृत नाम की एक दवा है। इसका सेवन मात्र से, इसके सेवन मात्र से आपको लगभग एक महीने के अंदर सारी पथरियां निकल जाती हैं, ठीक है। इसका लेने का तरीका भी बताऊंगा, परहेज भी बताऊंगा, ठीक है। ये प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैं बार-बार बता रहा हूँ, स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैंने इसके कोई पैसे नहीं लिए हैं। हम इस्तेमाल करते हैं, रिज़ल्ट आते हैं तो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। और इसका इस्तेमाल करते हैं, ये फुल्ली आयुर्वेदिक चीज़ है। इसके इंग्रेडिएंट हम बता देंगे, आप घर पे भी बना सकते हो, अगर आप इतना सक्षम हो तो आप घर पे भी बना सकते हो। तो एक गोली की इंग्रेडिएंट मैं बता दूंगा, आप उस हिसाब से बना सकते हैं। इसमें लगे क्या है, भूमि आंवला, भूमि आंवला पचहत्तर मिलीग्राम, ठीक है, पचहत्तर मिलीग्राम भूमि आंवला, पुनर्नवा पचहत्तर ग्राम, हाँ मतलब मिलीग्राम में आप समझे, मिलीग्राम, और खरबूज पचास मिलीग्राम, और नगर मोथा पचास मिलीग्राम, और कमर खस पचास मिलीग्राम, गाजर, अभी बताया ना कि गाजर इस्तेमाल होता है, गाजर बहुत ज़्यादा खाएं, मूली भी खाएं तो इसका इस्तेमाल होता है। तो गाजर है पचास मिलीग्राम, वरुणा पचास मिलीग्राम, और पाषाण भेद, ये भी आयुर्वेद की बहुत अच्छी चीज़ है। पाषाण भेद भी बहुत अच्छा काम करता है इन सब चीज़ों में, और भी बहुत सारी समस्याओं में काम करता है, इसी में नहीं। तो ये लेना है आपको पाषाण भेद पच्चीस मिलीग्राम, और कलमी शोरा पच्चीस मिलीग्राम, गुडूची पच्चीस मिलीग्राम और अजवाइन पच्चीस मिलीग्राम।
ठीक है। तो ये इसके इंग्रेडिएंट है एक गोली के, ठीक है। तो आप इसी तरह से अगर बनाना चाहें तो आप खान कूट के पीस पास के बना लेंगे, लेकिन बनाना बहुत मुश्किल होता है, समझें। तो इस वजह से हर कोई चाहता है कि कोई शॉर्टकट चीज़ मिल जाए जिससे हम ठीक भी हो जाएँ, साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो साइड इफ़ेक्ट कुछ भी नहीं है, आप एक बार लोगे आराम से ठीक हो जाओगे, ठीक। और इसका यूज़ करने का तरीका यही है कि अगर बहुत बड़ा स्टोन बन गया है, बहुत बड़ा स्टोन हो गया है, तो आपको दो दो गोलियाँ सप्ताह में तीन बार ही लेना है और खाली पेट लेना है, ठीक है। मतलब कि एक दिन में दो दो गोली तीन टाइम लेनी है, ठीक है, दो सप्ताह के लिए, ठीक। और उसके बाद फिर आप अकॉर्डिंग टू अपने समस्या के हिसाब से आप इसको एक एक गोली तीन टाइम कर दीजिए या दो दो गोली तीन टाइम कर दीजिए। हाइड्रेटेड रहना है, पानी खूब ज़्यादा पीना है। किडनी स्टोन में पानी बहुत ज़्यादा पीना होता है क्योंकि पेशाब प्रेशर से लगेगी ना तब वो निकल जाएगी आराम से, ठीक है। और टूटता हिलता है तो फिर इसीलिए पानी पीना ज़रूरी है। इसके परहेज़ वही हैं जो डॉक्टर विश्वरूप जी बताते हैं, एनिमल प्रोटीन नहीं लेना है, हाँ, रिफाइंड आइटम नहीं लेना है, ठीक है, और हाइड्रेटेड रहना है, विटामिन सी वाली आइटम नहीं लेनी है, ठीक है, और कैल्शियम, आर्टिफिशियल कैल्शियम नहीं लेनी है, ठीक है। आप हो सके तो नेचुरल कैल्शियम भी जो है पत्तों में मिलते हैं, तिल में मिलते हैं, बीज वाली चीज़ों में मिलते हैं, तो इन सबसे भी परहेज़ कर लें कुछ दिनों के लिए, तो बहुत आराम से ठीक हो जाएंगे। अगर आप बनाने में सक्षम हैं तो बना लीजिए, इंग्रेडिएंट हम आपको बता दिए हैं, और नहीं बना सकते हैं तो फिर आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए। ये दवा अभी अवेलेबल है, इसका एक सिरप भी आता है, लेकिन सिरप अभी आउट ऑफ स्टॉक है, समझे। सिरप इसका अभी आउट ऑफ स्टॉक है मेरे पास, अभी ये अभी स्टॉक में है, ठीक है। तो अभी आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, आप इसको इस्तेमाल करें, एकदम स्वस्थ रहने की गारंटी है, ठीक है। देखिए शरीर स्वस्थ रहेगा तो मन भी स्वस्थ रहेगा, हर काम में मन भी लगेगा, ठीक है। तो बस यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, यूज़फुल लगे तो दूसरों के साथ साझा कर सकते हैं, और बेल आइकन दबा दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देते रहें। क्या है कि मेरा मकसद है लोगों को ठीक करना और लोग ठीक रहें, समझे, चाहे वो जिस तरह से रहें। डाइट के मदद से भी आप रह सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन बस वही बात है कि डाइट हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता परमानेंट के लिए। और इन सब चीज़ों से क्या होगा कि एक बार आप ठीक हो गए तो काफ़ी समय के बाद फिर अगर कुछ उल्टा सीधा आप खाते पीते हैं तो ही प्रॉब्लम आएगी, नहीं तो नहीं आएगी, समझे। तो इसलिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने अपनों का ख्याल रखिए। मिलते हैं दूसरे वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक टेक केयर, बाय।